विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल के बाद भाजपा कांग्रेस के नेता अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। ऐसे में एग्जिट पोल के बाद राजनीतिक गलियारों में चुनाव नतीजों को लेकर चर्चा जोरों पर है। ऐसे में कुल्लू सदर विधानसभा क्षेत्र से विधायक एवं कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी सुंदर सिंह ठाकुर ने प्रदेश में प्रचंड बहुमत के साथ कांग्रेस की सरकार बनने का दावा किया है। कुल्लू सदर विधानसभा क्षेत्र के विधायक एवं कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी सुंदर सिंह ठाकुर ने कहा कि चुनाव नतीजों को लेकर जो एग्जिट पोल सामने आ रहे हैं, उसमें कुछ बातों को दरकिनार किया जा रहा है, जिसमें सैंपल साइज बहुत छोटा है। उन्होंने कहा कि एग्जिट पोल में भाजपा कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है। कुछ चैनलों की सर्वे भाजपा के पक्ष में है और कुछ चैनलों की सर्वे कांग्रेस के पक्ष में दिखाई गए हैं। उन्होंने कहा कि जमीनी स्तर पर जिस प्रकार इस बार चुनावों में महंगाई, बेरोजगारी, ओपीएस बड़े मुद्दे थे, उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी प्रचंड बहुमत की ओर बढ़ रही है और दो तिहाई बहुमत के साथ प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी। उन्होंने कहा कि कुल्लू, मंडी, कांगड़ा, हमीरपुर, चंबा, सिरमौर, सोलन, शिमला सभी जगह कांग्रेस पार्टी आगे निकल रही है। उन्होंने कहा कि इस बार स्पष्ट प्रचंड बहुमत के साथ कांग्रेस पार्टी सरकार बनाएगी।
जहाँ तक अभी एग्जिट पोल का सवाल है, मैं समझता हूँ कि इसमें कुछ एक बातों को दरकिनार किया गया है। जो सैंपल साइज़ है बहुत छोटा है और हाँ, इसमें कांटे की टक्कर दिखाई गई है, कुछ में हमारे पक्ष में है, कुछ में भाजपा के पक्ष में दिखाए गए हैं। लेकिन सच्चाई ये है कि ज़मीनी स्तर पे जो ओल्ड पेंशन स्कीम का एक बहुत बड़ा मुद्दा था और उसके साथ में हर घर लक्ष्मी है या बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा मुद्दा था, इन सभी बातों को लेकर मैं समझता हूँ कि कांग्रेस एक जो है स्पष्ट बहुमत की तरफ बढ़ रही है और ये मैं मैं तो कहूँगा प्रचंड बहुमत दो तिहाई के आंकड़ा पार करेगी कांग्रेस। कुल्लू में हम सारी सीटें जीतेंगे, मंडी में हमारी लगभग आठ सीटें हमारी आने वाली हैं, जो मुझे रुझान पता चला। ट्राइबल क्षेत्र में हम लोग आगे निकल रहे हैं, कांगड़ा में हम आगे निकल रहे हैं, हमीरपुर में, सोलन में, आप पूरे इलाके में ऊना, सिरमौर से आप देखेंगे, चंबा में देखेंगे, सभी जगह जो है कांग्रेस के पक्ष में एक करंट था। और क्योंकि ये एक नतीजे निकलने के लिए थोड़ा लंबा समय था, इसमें जो है थोड़े स्पेकुलेशंस कुछ और आंकड़े पेश किए गए हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि इस बारी स्पष्ट और प्रचंड बहुमत के साथ कांग्रेस की सरकार बनेगी। देखिए, ये इसके लिए हाईकमान बैठा होता है, दावेदारी करना सबका हक है, हक है। मुझे बड़ी खुशी है कि कम से कम कांग्रेस में इस वक्त इतने चेहरे हैं जो सीएम बनने के काबिल हैं और जो भी फैसला होगा वो विधायकों की राय और जो हमारा हाईकमान है उसके आदेश पर जो राय राय के ऊपर जो उनका निर्देश आएगा उसी के ऊपर ये सारे का सारा फैसला होगा।